मित्रो बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में मित्रो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे संकेत जो सीधे तोर पर यह बतलाते हैं कि आपका अच्छा समय आज से सुरू होने वाला है क्या है वो संकेत वह बताने से पहले मैं आपसे अनुरूत करूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के निसान पर भी क्लिक कीजिए ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें क्या है वो संकेत एक एक करके मैं आपके सामने रखूंगा तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा अगर आप रात को सोते हैं और सुबह जब उठते हैं आईने में अपने चेहरा देखते हैं अगर आपको आईने में चेहरा देखने के बाद एक अलग चमक अपने चेहरे पर दिखाई देती हैं तो यह एक संकेत हैं कि आपका अच्छा समय शुरू होने जा रहा है घर के दरवाजे पर गाय अगर रंभाती हैं तो यह भी एक सुब संकेत माना जाता है अगर आपके घर में चागर की चछत पर बिल्ली बच्चों को जनम देती हैं तो यह भी बहुत सुब माना जाता है और माना जाता है कि आज से आपका अच्छा समय शुरू होने वाला है काली चीटियां अगर आपके घर में समु में घूमती हैं और वहां अपने बच्चों को जनम देती हैं तो यह भी एक सुब संकेत माना जाता है रात में गाय की हुंकार भी धनलाब का एक बहुत बड़ा संकेत माना जाता है प्राकर्तिक रूप से अगर कबूतर आपके घर में निवास करने लगें तो यह भी बहुत अच्छा फल माना जाता है और माना जाता है कि महलक्ष्मी आपके घर में विराजमान हो चुकी है मोर वे नीलकंट अगर आपके घर के आसपस दिखाई पड़ते हैं तो यह भी एक बहुत सुपसंकेत माना जाता है सपने में अगर आपको साफ पानी दिखाई दे तो यह बहुत अच्छा फल माना जाता है और माना जाता है कि धन के राजा खुबेर आपके करीब आ चुके है कपड़े उतारते वक्त अगर कुछ रुपे आपकी जेब से जमीन पर गिर जाते हैं तो यह भी धन लाप का संकेत माना जाता है सुबह काम के लिए तयार होते समय अगर मकडी के जाल में मकडी चलती हुई दिखाई देती है तो इसका मतलब यह माना जाता है कि आप जिस काम के लिए जा रहे हैं वह आज सफल हो जाएगा अगर आप सपने में हरी भरी घांस, हर्याली और पानी देखते हैं साफ तो यह भी एक बहुत सुब संकेत माना जाता है और माना जाता है कि हमारा अच्छा समय सुरू हो चुका है घर से निकलने पर रास्ते में अगर कोई पक्छी आकर बैठ चाए और वो बिना हिले-डूले बैठा रहें तो यह बहुत अच्छा संकेत माना जाता है और बहुत सुब और फलदाई होता है अगर रात को सपने में दूद दही या उससे बना कोई भी पितार्थ आप देखते हैं तो यह माना जाता है कि हमारा अच्छा समय शुरू हो रहा है और हमें कोई अच्छी खबर जल्द ही मिलने वाली है और मान लीजे आप परिक्छा के लिए जा रहे हैं और रास्ते में आपको कोई पुस्प, कोई फूल पड़ा नजर आता है जो एकदम स्वच और ताजा दिखाई पड़ा है तो यह संकेत है कि आप जिस परिक्छा में जा रहे हैं वह आप सफल जरूर हो जाएंगे वहां आप जरूर सफल दाप्राप्त करेंगे तो यह कुछ संकेत हैं जो हैं बतलाते हैं हमारा अच्छा वक्त आज से सुरू हो रहा है अगर आपके साथ भी कुछ ऐसे ही संकेत हो रहे हैं तो कमेंट करके हमें जरूर बताईए और मित्रो अगर वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए और अपने परिवार जनों के साथ इसको शेर कीजिए आज के लिए इतना ही धन्यवाद